आज मैं लेकर आई हूँ चाय और कॉफ़ी की प्रीमिक्स की रेसिपी, जिसे आप ट्रैवलिंग में यूज़ कर सकते हो या फिर हॉस्टल में बच्चे रहते हो तो ये प्रीमिक्स बनाकर भी दे सकते हो, या फिर घर में भी बनाकर रख लेंगे तो सुबह की भागदौड़ हो तब भी आप ब्रेकफास्ट के साथ झटपट बनाकर सर्व कर सकते हो, जिसमें सिर्फ गर्म पानी ऐड करो और मिनटों में चाय कॉफ़ी रेडी हो जाएगी। सुबह सुबह सभी को चाय कॉफ़ी अच्छी चाहिए, पर ट्रैवल में चाय कॉफ़ी हमें घर जैसी तो नहीं मिलती है, तो इस तरह से प्रीमिक्स बनाकर साथ में रख लेंगे तो घर जैसी ही चाय कॉफ़ी का टेस्ट मिलेगा।
जय Jinendra, welcome to my Jain recipe. मैं हूँ जीनल। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। सबसे पहले हम चाय का प्रीमिक्स बनाएंगे, तो उसके लिए हमें चाय मसाला बनाएंगे। तो पैन में छः से सात इलायची, एक टीस्पून लवंग, एक टीस्पून काली मिर्च, दो से तीन दालचीनी के टुकड़े और एक छोटा सा जायफल का टुकड़ा ऐड करेंगे और स्लो फ्लेम पर सारे मसाले को हम रोस्ट करेंगे। तो मसाले बिल्कुल जलने नहीं चाहिए और हल्के हल्के रोस्ट करने हैं, जिससे जो भी नमी होगी वह निकल जाएगी। तो देखिए मसाले हल्के रोस्ट हो चुके हैं, तो अब गैस बंद कर देंगे और एक से दो मिनट हम पैन में ही चम्मच से चलाएंगे और मसाले ठंडे हो जाने के बाद हम छोटे मिक्सचर बाउल में ऐड करेंगे और एक बार ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए मसाले इस तरह थोड़े ग्राइंड हो जाएंगे, तब हम साथ में दो टीस्पून सूंठ पाउडर ऐड करेंगे और एक कप भरकर चीनी ऐड करेंगे और वापस हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और ग्राइंड करने के बाद हम छन्नी से छान लेंगे। प्रीमिक्स बनाने के लिए हमें सारी चीज़ छान कर ही बनाएंगे। तो देखिए यहाँ चीनी और मसाले में जो भी बड़े चंक्स रह जाएंगे उसे हम वापस ग्राइंडर में ऐड करके छान लेंगे। अब छोटे मिक्सचर बाउल में थ्री फोर्थ कप चाय पत्ती ऐड करेंगे और साथ में एक कप मिल्क पाउडर ऐड करेंगे और फाइन ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए ग्राइंड करने के बाद इसे भी हम वापस अच्छे से छान लेंगे। तो देखिए इस तरह ग्राइंड करने से चाय पत्ती पाउडर हो जाएगी और प्रीमिक्स के लिए इस तरह ही हमें पाउडर फॉर्म चाहिए। और साथ में हमने मिल्क पाउडर ऐड किया है तो हमें चाय बनाने वक्त दूध भी ऐड नहीं करना पड़ेगा। तो देखिए मैंने ये छान लिया है। अब आधा कप और मिल्क पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से छान लेंगे। तो देखिए हमारा चाय बनाने के लिए प्रीमिक्स बनकर रेडी है। तो एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये प्रीमिक्स को हम एक एयरटाइट कंटेनर में भरकर फ्रिज में छः महीने तक स्टोर कर सकते हैं और रूम टेम्परेचर पर एक से दो महीने तक स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने मिल्क पाउडर ऐड किया है तो ज़्यादा दिन बाहर रखेंगे तो प्रीमिक्स ख़राब हो जाएगा। तो देखिए अब ढक्कन लगाकर बंद कर देंगे और प्रीमिक्स को इस तरह हम एयरटाइट कंटेनर में भरकर रख देंगे। अब इसी प्रीमिक्स से हमें चाय कैसी बनाना है वो भी देखेंगे। तो कप में हम दो चम्मच प्रीमिक्स ऐड करेंगे और उबलता हुआ गर्म पानी ऐड कर देंगे और एक बार चम्मच से मिक्स कर लेंगे और इसे हम ढककर सिर्फ एक से डेढ़ मिनट के लिए रख देंगे, जिससे चाय पत्ती अच्छे से घुल जाएँगी और चीनी भी घुल जाएगी। तो एक से डेढ़ मिनट के बाद वापस ढक्कन खोल देंगे और एक बार चम्मच से मिक्स कर लेंगे और इसे हम छन्नी से छान लेंगे। तो देखिए डेढ़ से दो मिनट में चाय बनकर रेडी हो गई है और ट्रैवल में गर्म पानी तो कहीं पे भी मिल जाता है और घर जैसी चाय रेडी हो जाएगी। और हॉस्टल में भी बच्चे अकेले हैं तब भी इस तरह घर जैसी चाय बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। अब हम Coffee premix बनाएंगे तो उसके लिए छोटे मिक्सर बाउल में आधा कप चीनी ऐड करेंगे, साथ में दो टेबलस्पून कॉफ़ी पाउडर ऐड करेंगे। आप कोई भी कॉफ़ी पाउडर ऐड कर सकते हो। साथ में एक कप मिल्क पाउडर ऐड करेंगे और इसे हम फाइन ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए कॉफ़ी के लिए प्रीमिक्स पाउडर बनकर तैयार है। तो इसे हम एक एयरटाइट कंटेनर में भरकर रख देंगे। इस तरह से प्रीमिक्स बनाकर रख लेंगे तो न हमें दूध ऐड करना है न हमें उबालना है। तो देखिए इसी प्रीमिक्स से हम कॉफ़ी बनाएंगे तो कप में हम पहले गर्म पानी ऐड कर देंगे, फिर हम तीन चम्मच Coffee premix ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स कर लो तो कॉफ़ी रेडी हो जाएगी। तो हमें न दूध ऐड करना है, न चीनी ऐड करना है, न हमें उबालना है। बहुत ही टेस्टी कॉफ़ी बनकर तैयार है और वो भी हमने प्रीमिक्स से बनाई है, किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो आप भी इस तरह से चाय और कॉफ़ी का प्रीमिक्स बनाकर रख लेंगे तो जब मन करे तब सिर्फ एक से दो मिनट में चाय और कॉफ़ी रेडी हो जाएगी और बच्चे भी खुद बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो आप भी प्रीमिक्स रेसिपी एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना।
Thank you so much for watching.